आज का हमारा टॉपिक है heat equation on rectangle plates. हम इसमें क्या कर रहे हैं, जो है एक प्लेट ले रहे हैं, ठीक है, जो कि हमारी क्या है रेक्टेंगल में है, इस तरह से, ठीक है। ये ज़ीरो का है तो यहाँ है ज़ीरो ज़ीरो कोऑर्डिनेट्स हो गए, यहाँ ये हमारा एक्स है और ये वाई है, ठीक है। तो यहाँ है ए ज़ीरो, ठीक है, और यहाँ है ज़ीरो बी है, और ये है हमारा ए एंड बी, ठीक है। ये हमारी जो है रेक्टेंगुलर प्लेट है, तो इसी के लिए है। अब हम इसमें क्या करना है, let us consider a rectangle plate O A B C, ये ओ है, ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। Suppose at the edges of the plate temperature is zero, ठीक है। हमारे जितने भी एजेस हैं उन पर हमारा क्या है, टेम्परेचर ज़ीरो है, but at time T is equals to में ज़ीरो, जब हमारा टाइम टी हमारा ज़ीरो है उसमें जो है मतलब इसके अंदर, तब हमारा क्या होगा, जो है तब हमारा टेम्परेचर क्या होगा, temperature is not zero inside the plate. Inside the plate से से एफ यू, ठीक है। इस तरीके से हमने इसका हमने एक फंक्शन डिफाइन कर दिया एफ यू है, ठीक है। अब हम पहले कंसीडर करते हैं, now consider heat equation is वो होगी डेल यू अपॉन में डेल एक्स स्क्वायर प्लस में डेल यू डेल वाई का स्क्वायर, ठीक है, ये यू है, और वन बाई सी का स्क्वायर डेल यू अपॉन में डेल टी। इसे मान रहे हैं हम फर्स्ट इक्वेशन, साथ साथ हम डिफाइन भी करते जा रहे हैं कौन कौन सी इक्वेशन है। जहाँ पर हमारा सी क्या होता है, where C is a conduction या फिर हम कह सकते हैं हीट कांस्टेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आगे इसकी बाउंड्री कंडीशन क्या है जिसके साथ हम इसे सॉल्व करेंगे। तो इसकी कंडीशंस हैं with boundary conditions is u, ठीक है? U हमारा किस तरीके का है? X किस पे डिपेंड कर रहा है? X, y और t। तो यहाँ होगा x, y की t की वैल्यूज होगी। इसमें है जब हमारा x है, ठीक है, और y t, मतलब जब हमारा x zero होगा तो हमारी वैल्यू ज़ीरो होगी, और जब हमारा x a होगा तब भी हमारी वैल्यू क्या रहेंगी? ज़ीरो रहेंगी, ठीक है। ये हम जो चारों की कंडीशंस है हमारी बाहर, इन्हीं के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। उसी तरीके से जब हमारे y zero होगा तब भी u zero होगा, और जब हमारा ये एक कांस्टेंट हमने b माना है, b पे भी ये क्या रहेगा? ज़ीरो रहेगा, ठीक है। और लास्ट है हमारी कंडीशन u x y, और t जब हमारा ज़ीरो होगा तब हमारा क्या होगा? F u, ठीक है। इस तरीके से इसकी तीन कंडीशंस हमारे पास आ चुकी हैं। ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये four. Now consider the solution of equation first. Equation first का हम सॉल्यूशन कंसीडर करते हैं, तो ये होगा u x y t है, तो हम इन तीनों का ही करेंगे एक्स वाई टी। इसके लिए टी डिफाइन करा है और इसके लिए वाई और इसके लिए हमें एक्स, ठीक है। इस तरीके से हमारे क्या हो गए, ये तीनों ही आ चुके हैं। अब इसी के बाद हमें क्या करना है, इन्हें इसे क्या करना है, पार्शियली डिफ्रेंशिएट करके और हमें इक्वेशन फर्स्ट में पुट करना होगा, ठीक है, और उससे हमें इक्वेशंस बनानी होगी। Now del u upon del x equals to में क्या रहेगा, y t del x del x, या फिर हम इसे एक बार और करते हैं तो डेल यू डेल एक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू में वाई टी, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो बाकी के जो दो होंगे वो कांस्टेंट की तरह ट्रीट होंगे, ठीक है। डेल एक्स डेल एक्स का स्क्वायर इस तरीके से हो गया है। सिमिलरली हम दोनों वैल्यूज और लिख लेंगे, del u upon del y का स्क्वायर की होगी एक्स टी और डेल वाई डेल वाई का स्क्वायर। इसे हम लिख लेंगे y t x double dash और इसे लिखेंगे हम x t y double dash. दो बार डिफरेंट है इसलिए हमने दो बार का डबल डैश लगाया, ठीक है। उसी तरीके से हम del u upon del t का करेंगे तो वहाँ हमारा एक्स वाई कांस्टेंट की तरह रहेंगे और डेल यू अपॉन टी और डेल टी आएगा, ठीक है। तो इसे करेंगे एक्स वाई टी डैश। अब इन तीनों ही वैल्यूज को है, इन्हें मान रहे हैं फोर फाइव इक्वेशन, इन फाइव इक्वेशंस को हम फर्स्ट इक्वेशन में पुट करेंगे और फिर इसका सॉल्यूशन निकालेंगे। Now Put all values of equation five in equation first. इसमें रखने पर हमें क्या मिल रहा है, T Y X double dash plus में X T Y double dash equal to में वन बाई सी का square X Y T dash. अब इस इक्वेशंस को हम क्या करेंगे, पूरी पूरी को एक्स वाई जेड से डिवाइड कर देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करते हैं, इसे एक्स वाई टी से डिवाइड कर देते हैं, divided by X Y and T. तो हमें यहाँ से मिलेगा X double dash X Y double dash Y, बाकी के हमें कटते जाएंगे, यहाँ होगा one by C square T और टी डैश। इस तरीके से हमारे पास ये इक्वेशन मिल जाएगी। अब हमें इसी में यही पता है कि जो हमारी ये इक्वेशन है इसमें ये टी पर डिपेंड कर रहा है, एक्स पर डिपेंड कर रहा है, वाई पर डिपेंड कर रहा है, मतलब कोई भी एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं है, इंडिपेंडेंट है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इन्हें एक कांस्टेंट के इक्वल मानेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे R H S is depend on T and R H S depend on X and Y, so find the solution of this equation. We consider both side equal to some constant, say lambda. ठीक है, अब हमने यहाँ लैम्डा डिफाइन कर दिया है, तो इससे होगा x x y dash y equals to में लैम्डा, वन बाई सी का square T T dash equals to में लैम्डा। अब हमारे यहाँ लैम्डा के लिए कंडीशंस होंगी कि लैम्डा हमारे किस तरह का है। ठीक है, लैम्डा हमारे लिए क्या क्या वैल्यूज दे रहा है। उससे पहले अब जो हमारी सेकंड और थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन, अ, इक्वेशंस थी उनको हम क्या करेंगे, अपनी स्टार वैल्यू जो सॉल्यूशन है उसमें हम सॉल्व करेंगे। तो हमारे लिए क्या थी, now condition two three and four in star equation. ठीक है, अब हमें जो हमारी स्टार वाली इक्वेशन क्या थी, you x Y T में एक्स एक्स वाई वाई और टी टी थी।
जब इसमें सेकंड कंडीशन देखते हैं तो you zero जब एक्स को हम ज़ीरो रखते हैं और वाई को टी रहने देते हैं वाई और टी को सेम रहने देते हैं और यहाँ से ज़ीरो रखते हैं, इसमें रखते हैं हम इसकी वैल्यू ये वाली वैल्यू हमारे किसके इक्वल थी? ज़ीरो के इक्वल थी। अब हमें पता है जो ये वैल्यू वैल्यूज हमारी फ़ंक्शन वाली है, अगर ये वैल्यूज हमारी ज़ीरो हो जाएँगी तो क्या हो जाएगा? ये जो हमारा जनरल सॉल्यूशन बना था, ये पूरा सॉल्यूशन ज़ीरो हो जाएगा। इसलिए हम कहेंगे कि वाई वाई टी वाई हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं है, ठीक है? और हम क्या करेंगे? इससे कह देंगे कि एक्स ज़ीरो हमारा ज़ीरो, ठीक है? नेक्स्ट है यू ए वाई टी, ठीक है? यहाँ से X A Y Y T T भी हमारा क्या था? ज़ीरो के इक्वल था, ठीक है? अब इसी में हमारा क्या होगा? जो है हम यहाँ से यही रीज़न देंगे कि ये इसके इक्वल है तो हमारा एक्स ए ज़ीरो होगा, ठीक है? ये हमारे इक्वल होगा ही नहीं, ठीक है? नेक्स्ट हम इक्वेशन करते हैं जिसमें हमारी जो कंडीशन हमारी थर्ड थी। कंडीशन थर्ड में हमें क्या था? एक्स को तो रहने देना था, वाई को ज़ीरो पुट करना था और टी। इससे होता था एक्स की जगह एक्स रहने दो और वाई की जो है स्मॉल वाई है उसकी जगह रख दो और टी टी। यहाँ भी इसी तरीके से हमारा एक्स एक्स और टी टी तो ज़ीरो के इक्वल नहीं रहेगा, उससे क्या हो जाएगा? एक्स एक्सिस हमारा किसके इक्वल हो जाएगा? सॉरी वाई ज़ीरो है, वो हमारे ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। Similarly U X B T ये भी हमारा इसी तरीके से होगा, Y B T T reason हमारा यही रहेगा और इससे हो जाएगा वाई इक्वल्स टू में ज़ीरो, ठीक है। अभी इन दोनों कंडीशंस को तो हम, ये दो कंडीशंस हैं इन्हें एट दे रहे हैं और ये दो कंडीशंस हैं इनको हम नाइन नंबर दे रहे हैं, ठीक है। आगे हम, अब हम जो हमारी सिक्स और सेवन इक्वेशंस थी उसमें अब हम लैम्डा की वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। हम यहाँ लैम्डा को, लैम्डा की क्या वैल्यूज निकालें, ठीक है, उसे ग्रेटर देन लें या लेस लें, इसके लिए डिपेंड करता है कि हम उन्हें किस तरीके से लेते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहला केस लेते हैं, case first when lambda equals to में ज़ीरो, ठीक है। लैम्डा इक्वल्स टू में ज़ीरो ले रहे हैं, then equation six हमारी क्या है, X double X Y dash Y equals to में ज़ीरो है। अब ये फिर से हम इसे एक और कांस्टेंट के इक्वल, अब ये दोनों ज़ीरो हैं, इसका मतलब है हम इसे क्या है ज़ीरो के इक्वल ले लेते हैं, ठीक है। अब ज़ीरो के इक्वल लेंगे तो एक्स एक्सिस को, एक्स एक्स को एक कांस्टेंट ज़ीरो के इक्वल ले रहे हैं और वाई वाई को भी ज़ीरो के इक्वल ले रहे हैं। और जो हमारी इक्वेशन सेवन भी लिख लेते हैं हम, सेवन थी हमारी वन बाई सी टी और टी डैश लैम्डा, ठीक है, इसे भी ले रहे हैं। लैम्डा की वैल्यू हमें ज़ीरो है, ठीक है, तो अब हमने इसे ज़ीरो ले लिया है। अब यहाँ से हमारा आ जाएगा X dash zero, Y dash zero और टी डैश ज़ीरो। अब यहाँ से इसकी वैल्यू निकालेंगे तो एक्स एक्सिस होगी ए एक्स बी और वाई डैश की होगी Y Y C X D. हमने क्या करा है, इंटीग्रेशन करा, दो बार इंटीग्रेशन करने पर हमें ये सॉल्यूशन मिलेगा। हम इसे पूरा इसलिए नहीं कर रहे हैं खोलकर, जैसे कि ये वैसे ही बहुत लंबी जो इसका सॉल्यूशन है और इससे ये और ज़्यादा लंबा हो जाएगा, हम इसे डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। और टी हमारा क्या हो जाएगा, एक कांस्टेंट के इक्वल हो जाएगा, जैसे हम क्या कह सकते हैं, ई बोल देते हैं, ठीक है। टी टी की तो वैल्यू आ गई है हम हमारे पास। अब इसमें हम क्या करेंगे, एट और नाइन कंडीशन लगाएँगे, by condition eight and nine, ठीक है। यहाँ एक्स जीरो करा तो इससे क्या आ जाएगा, बी ये जीरो हो जाएगी वैल्यू और यहाँ जीरो बचेगा। फिर इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, इसको जीरो पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा जीरो और इसी तरीके से मैंने इसमें वैल्यू पुट की तो यहाँ से डी भी हमारा जीरो हो गया, और डी जीरो हो गया तो हमारा एक्स एक्स बचा यहाँ से ए एक्स और यहाँ से बचा वाई वाई बचा सी वाई आएगा, ठीक है। वाई का फंक्शन है इसलिए वाई लिखेंगे आप, ठीक है। आगे इसी में ही हम सेकंड कंडीशन जो इसी के साथ एट के साथ हमारी दो कंडीशन थी, एक्स को ए पुट करें, ए पुट करें, उसके बाद वो जीरो है, तो अब हमारी ए ए वैल्यू तो जीरो नहीं है, तो यहाँ से हो जाएगा ए भी हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। A not equal to zero, A zero हो गया, इससे एक्स एक्सिस हमारा क्या हो गया, जीरो के इक्वल आ गया, ठीक है। अब एक्स एक्सिस हमारा जीरो आ गया तो हमारी कंडीशन फेल होगी, क्योंकि एक्स एक्सिस जीरो है, then U X T, U X T equals to में जीरो, और you x T zero हो गया, इससे क्या हो गया, हमारा पूरा सॉल्यूशन क्या आएगा, कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, not satisfy fourth condition, ठीक है, फोर्थ कंडीशन। फिर उसके बाद लिखेंगे हम this case is reject. अब हमने ये केस भी रिजेक्ट किया। अब हम केस सेकंड लेंगे जिसमें हम लैम्डा को ग्रेटर देन जीरो मानेंगे। लैम्डा को हमने ग्रेटर देन जीरो माना तो हमने उसे के का स्क्वायर कर दिया, ठीक। Now now let x dash x equals to में हमने एम स्क्वायर मान रहे हैं, वाई डैश और वाई इक्वल्स टू में एम एन स्क्वायर मान रहे हैं, जहां से हमारा k square m square n square हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये हमारा क्या आर एच एस साइड है और ये लेफ्ट हैंड साइड है, ठीक है। तो हमें दोनों को हम इस तरीके से इक्वल कह सकते हैं, और यहाँ से हमारा जाएगा वन सी टी, ठीक है, और टी डैश के इक्वल्स टू में स्क्वायर, के स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू में के स्क्वायर आ गया। अब इन सभी वैल्यूज का हम सॉल्यूशन फाइंड करेंगे, ठीक है। अब तो सॉल्यूशन किस तरीके से फाइंड होगा, जब हम ये वैल्यूज को लेते हैं, सबसे पहले हम इसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसको रीअरेंज किया, ये वैल्यू यहाँ ले गए x double dash m square x equals to में ज़ीरो। और इसका सॉल्यूशन क्या होता है, यहाँ हम एक्स डैश को एम स्क्वायर मान ले, डी स्क्वायर मान लेते हैं और इससे क्या हो जाता है डी स्क्वायर माइनस का एम स्क्वायर इक्वल्स टू में इस तरीके से एक्स का फंक्शन है और ज़ीरो आ जाता है। और जिसके हमें पता होता है ये एक सी एफ की तरह निकालते हैं हम और हम इसमें वैल्यूज पुट कर देते हैं, जिससे हमारा तो एक कांस्टेंट की तरफ रख के और जो यहाँ ये स्क्वायर में होती है वैल्यू इसी को यहाँ रखा जाता है एक्स के साथ। उसी तरीके से ये सी एफ इस तरीके से इसका सॉल्यूशन होता है। अब यही वैल्यूज हम यहाँ इसमें पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो अब एक्स एक्सिस हमारा आ जाएगा A dash E M X B E minus M X, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ हम कंडीशन अप्लाई करते हैं। Now condition eight जो हमने रीअरेंज करके आई थी हमारी, अप्लाई एक्स जीरो पे आ जाएगा हमारा, ये वन हो जाएगी, ये भी वन हो जाएगी, तो ये हो जाएगा ए प्लस में बी इक्वल्स टू में जीरो। इससे क्या हो जाएगा, मैं बी को लिख सकती हूँ माइनस ए, तो हमारा एक्सेस अब क्या आ गया है ए डैश, ठीक है, डैश डैश है इस तरीके से। और हम क्या कर रहे हैं, ए डैश के को रहने दे रहे हैं, बाहर ले ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ भी हम ए डैश लिखेंगे और वो माइनस का साइन रहने देते हैं और इस तरीके से इस वैल्यूज को हमने इस तरीके से लिख लिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट है एक्स को अगर हम ए पुट करते हैं, ए पुट करने पे भी वो हमारी क्या वैल्यू आती है, यही माइनस एम ए इक्वल्स टू में जीरो, पर हमें पता है ये वैल्यू हमारी कभी जीरो नहीं होती है, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, हमें इससे पता चलेगा कि ए हमारा जीरो, अगर ए जीरो है, डैश जीरो है, तो बी डैश भी जीरो होगा, इससे हमारा एक्स एस भी जीरो हो गया। और ये जैसे हमारा फर्स्ट केस रिजेक्ट हुआ था, सेम उसी तरीके से ये भी केस रिजेक्ट हो जाएगा। X zero implies U X Y T zero, then condition four not satisfy, hence this case is reject. अब हमने ये केस रिजेक्ट कर दिया है। अब लास्ट है हमारे पास केस थर्ड है, ठीक है। केस थर्ड, इसमें हम लैम्डा को लेस देन जीरो लेंगे, तो हम क्या करते हैं, लैम्डा माइनस का के का स्क्वायर और के हमारा जीरो नहीं है, ठीक है। Now, now equation six and seven, अब हमारे पास क्या हो गया, x double dash x equals to में हमने माइनस एम का स्क्वायर मान रहे हैं, लेट कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ वाई डबल डैश वाई हमें एन का स्क्वायर, हम इस तरीके की वैल्यू ले रहे हैं जो जीरो से लेस है, ठीक है। और यहाँ भी हमारा क्या आ जाएगा उसी तरीके से वन सी का square T, T dash और इक्वल टू में माइनस का के का स्क्वायर। यहाँ भी हमारा उसी तरीके का कंसेप्ट है, ये इन दोनों का समीश, इनका दोनों का एडिशन होगा, तो ये किस तरीके से होगा, minus K minus M minus N का स्क्वायर, माइनस कॉमन ले लेते हैं तो हमारा ये इस तरीके से वैल्यू आ जाती है, ठीक है। हम के की वैल्यू यहाँ निकाल रहे हैं क्योंकि हम आगे जब इसका सॉल्यूशन निकालेंगे उसमें हम के की वैल्यू पुट करेंगे, इसलिए अब इसका सॉल्यूशन हम निकालते हैं, इसे रीअरेंज करते हैं, M square x equals to में जीरो, एक्स एक्सिस आ गया हमारा A cos M X B sine M X, ठीक है। इसी तरीके से हमारे ये होगा Y double dash N square Y equals to में जीरो, इससे हो जाएगा Y Y C cos N Y D sine N Y. इस तरीके से इन दोनों के सॉल्यूशन आ गए। थर्ड को हम एक साइड अभी रहने देते हैं, इसे बाद में सॉल्व करेंगे, पहले इन दोनों का सॉल्यूशन हम निकाल लेते हैं। Now apply condition eight and nine, ठीक है। एट नाइन में हम कंडीशन अप्लाई कर रहे हैं, तो एक्स जीरो पर रखने पर हमारा क्या होगा, ए जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये इसी तरीके से जब हमने ज़ीरो किया तो यहाँ से हमारी क्या वैल्यू आ गई, हमने क्या कर दिया, इसमें जो है ज़ीरो पुट किया तो ये वैल्यू तो ज़ीरो हो जाएगी और यहाँ से हमारा ए बचेगा जो कि ज़ीरो के इक्वल आ गया। इससे हमारा आएगा जो हमारी वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी X axis A sorry B sine M X, ठीक है। और हम जो है इसमें भी अप्लाई करते हैं तो वाई ज़ीरो, तो यहाँ से ये वैल्यू तो ज़ीरो हो गई, सी सी हमारा क्या आ जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, जिससे हमारा आगे सॉल्यूशन आ जाएगा Y Y D sine N Y, ठीक है। ना अब हम नेक्स्ट कंडीशन अप्लाई करते हैं, यहाँ एक्स की जगह ए पुट करते हैं, ए पुट करने पर sine M A equals to में ज़ीरो, ठीक है। तो ये बी हमारा ज़ीरो नहीं होगा, बी अगर ज़ीरो हो गया तो हमारा एक्स एक्सिस ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि यही टर्म बच रही है इसमें और ये मल्टीप्लिकेशन में ज़ीरो हो जाएगी। और इससे हमारा फिर से थर्ड कन, जैसे फर्स्ट और सेकंड रिजेक्ट होगी, थर्ड भी रिजेक्ट हो जाएगा, जबकि हमें सॉल्यूशन फाइंड करना है। और कुछ ट्रिवल सॉल्यूशंस में हमें देख पता है कि जो है साइन एम में ज़ीरो होता है, तो हम वही निकालेंगे साइन एम ए, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ज़ीरो के इक्वल पुट करेंगे, ठीक है। अब जब ज़ीरो के इक्वल हमने पुट किया तो इससे आएगा एम, ठीक है, एन एन यहाँ से आ जाएगा पाई एन डैश, ठीक है। अब इस एन डैश से हम क्या करेंगे, इस जो हमारा एम है, इसकी वैल्यू निकालेंगे तो इसे आएगा पाई एन डैश अपॉन में ए ठीक है? उसी तरीके से हम यहाँ भी अप्लाई करेंगे और यहाँ भी वैल्यू निकालेंगे उसी तरीके से। यहाँ पे हम बी पुट करेंगे, क्योंकि यहाँ बी कंडीशन है तो यहाँ होगा Y B D sine N B इस कॉस्ट में ज़ीरो हमारा डी तो ज़ीरो के इक्वल नहीं होगा तो sine N B इस कॉस्ट में ज़ीरो आएगा, जिससे हमारा आ जाएगा एन बी है वो पाई एम डैश के, ठीक है? हम क्या करते हैं, यहाँ जिससे हमें कंफ्यूजन आ रहा है एम की जगह एम डैश ले लेते हैं और एन की जगह एन डैश ले लेते हैं, ठीक है? अब हमें यहाँ पर जो है बी की वैल्यू एम एन की वैल्यू पुट करनी है, क्योंकि ये हमारा आइगन वैल्यू है, इसलिए तो पाई एम डैश अपॉन में बी ये आ चुका है, ठीक है? अब हमारा सॉल्यूशन किस तरीके से आया है? अब हमारा सॉल्यूशन आया है एक्स एक्सिस बी इस कॉस्ट में बी साइन एम की वैल्यू रख रहे हैं तो pi M dash A X आ गया। उसी तरीके से फॉर एवरी हम इसमें करेंगे, ठीक है? वाई के लिए करेंगे तो वाई होगा D sine pi M dash B और वाई ठीक है? इस तरीके से हमारे दो सॉल्यूशंस आ गए हैं और थर्ड हम टी टी का निकाल रहे हैं, उसे हम क्या करते हैं, फिर से रीअरेंज करते हैं, ठीक है? अब इसे रीअरेंज करेंगे तो वन सी का square T T dash minus K का स्क्वायर था, इसे रीअरेंज किया तो ये आया प्लस में के का स्क्वायर सी का स्क्वायर टी स्क्वायर टू में ज़ीरो। और इसका सॉल्यूशन हमारा किस तरीके से निकलेगा, हम इसका सबसे पहले इसे कैसे लिख सकते हैं, डी टी अपॉन में टी, ठीक है, और इसे हम ले जाते हैं इधर K square C square T, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं, टी को इधर ले आते हैं और स्मॉल टी को इधर लेके जाते हैं, इससे आ जाएगा डी टी माइनस के का स्क्वायर सी डी टी और ये टी नीचे आ जाएगा। इसका इंटीग्रेशन करते हैं हम तो इस तरीके से ये लॉग टी आ जाएगा minus K square C T आ जाएगा और यहाँ कांस्टेंट के लिए हम ले लेते हैं एक ए, ठीक है। अब हमारे पास क्या आ जाएगा, जब मैं इसे लेकर आऊँगी इधर तो लॉग टी बाय ए आ जाएगा माइनस का के स्क्वायर सी टी आ जाएगा। अब टी बाय ए हमारे क्या हो गया, जब लॉग दूसरी तरफ जाता है तो एक्सपोनेंशियल में बन जाता है ई के का स्क्वायर सी का स्क्वायर टी, और हम इस कांस्टेंट को ले जाएँगे तो ये यहाँ इस तरीके से आ जाएगा और इसका हमारा इस तरीके से सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। अब इन तीनों ही वैल्यूज को हम क्या करेंगे, अपनी इक्वेशंस में पुट करेंगे।
आगे हम इस एक्सेस को ये किसके लिए करते हैं? एम एन के, हर एक एम वैल्यू के लिए हमारा क्या रहेगा? B M sine pi m dash a x आएगा, ठीक है? और ये हमारा हर एक जो है एन के लिए रहेगा, ठीक है? ये हमारा एन है, ठीक है? यहाँ भी ये एन है, ठीक है? तो इससे क्या होगा, ये एन हो गया है। तो और हमारा हो गया Y N Y D N तो हम लिख देंगे फॉर एवरी आइगन वैल्यूज, ठीक है, के लिए हम ये सॉल्यूशन निकाल रहे हैं, sine pi n dash b और वाई, ठीक है। अब हमारा लास्ट हम और लिख लेते हैं टी टी का, तो एन के लिए निकाल रहे हैं, यहाँ हम एम और एन दोनों लेंगे, क्यों? क्योंकि हमारा जो है ई माइनस के, के स्क्वायर की वैल्यू हमारी क्या थी, हमने क्या ली थी, हमने ली थी जो है के स्क्वायर था हमारा एम स्क्वायर प्लस में एन स्क्वायर, ठीक है, ये वैल्यूज थी। और जो एम की वैल्यू क्या है वो है पाई एम डैश ए और एन की वैल्यू है पाई एन डैश बी, ठीक है। तो हम इसे खाली एम एन की फॉर्म में लिख रहे हैं, इसे और ज़्यादा डीपली नहीं लिख रहे हैं, एम स्क्वायर एन स्क्वायर, ठीक है, सी स्क्वायर टी, ये वैल्यूज हमने यहाँ रख दी इस तरीके से, ठीक है। अब इन तीनों वैल्यूज को हम क्या करेंगे, जो हमें पता है कि you x Y T की वैल्यू होती है for every m goes to tends to infinity, n goes to tends to infinity, और हमारे यहाँ पे आ जाएगा U N x T, M आएगा for every m and n x Y and T. अब इन सभी वैल्यू, ये क्या होता है, इन तीनों का ही प्रोडक्ट होता है, तो इन वैल्यूज रख देंगे यहाँ B M sine pi m dash a x sine, पहले डी एन लिखते हैं, D N sine pi n dash b y और ए एम एन ई की power m square n square c square t. अब हम देख रहे हैं हमारा बहुत ज़्यादा कॉन्स्टेंट्स हैं, अब इन सभी का कांस्टेंट की वैल्यू निकालना हमारे लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा, तो हम इन्हें एक कांस्टेंट मान लेते हैं, ये तीनों एक प्रोडक्ट में, तो इसे मान लेते हैं सी एम एन, ठीक है। तो हम क्या मान रहे हैं, बी एम डी एन और ए एम के प्रोडक्ट क्या मान रहे हैं, सी एम एन मान रहे हैं, ठीक है।
ठीक है? इससे हो जाएगा u x y t equals to में m zero to infinity n goes to zero to infinity C m n sine pi m dash a x और sine pi n dash b y और ई की power m square n square c square t ठीक है? अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारी लास्ट कंडीशन है, वो अप्लाई करेंगे। Now condition four apply then equation is उसमें क्या था? इस टी को हम ज़ीरो पुट करते हैं। एक्स वाई ज़ीरो पुट करने पे वो हमारा क्या आता था? एफ़ यू आता था, ठीक है? और अब यहाँ ज़ीरो पुट करेंगे तो ये वैल्यू तो वन हो जाएगी, बाकी हमारा ऐसे ही आएगा, ठीक है? अब ये वैल्यू आ चुकी है, अब इसमें हम सी एम एन की कॉन्स्टेंट की वैल्यू मानेंगे, ठीक है? तो ये हमें पता है, हमारी एक तरीके से फोरियर साइन सीरीज़ है तो हम इसे डायरेक्ट इसका जो है, इसका सॉल्यूशन हम निकाल सकते हैं, नहीं तो इसका डायरेक्ट हम जो है सी एम एन की वैल्यू लिख सकते हैं, ठीक है? Fourier this is Fourier sine series where m varies a and n varies 0 to b, ठीक है? अब इसी का ये इस तरीके से लिखेंगे तो आ जाएगा सी एम एन आगे हमें क्या करना है? फोर आएगा और जो इन दोनों के नीचे के कांस्टेंट वह है, इन्हें लिखेंगे यहाँ, ठीक है? और zero to a zero to b और हमारा ये आ जाएगा एफ़ यू ठीक है? इसमें अंदर आ जाएगा तो हमारा क्या आ जाएगा? You not मान हो जाएगा, ठीक है? अब ये इसका फ़ंक्शन हो जाएगा, ठीक है? यहाँ जब भी वैल्यू रखी जाएगी सॉरी एफ़ यू ही रहेगा जो इसमें वैल्यूज रखी जाएँगी, ठीक है? आगे हमारा क्या आ जाएगा? साइन, ठीक है? और पाई एम, यहाँ ये डबल डैश हो जाएगा, A x sine pi n double dash b y, ठीक है, और हमारा यहाँ हो जाएगा डी यू, ठीक है। अब ये वैल्यूज हमारी सारी आ चुकी है, ये हमारी सी एम एन की वैल्यू आ गई है, ठीक है। अब इसे सिर्फ सीधा सीधा हमें क्या करना है, इस इक्वेशंस में पुट करना है, ठीक है। ये रहा सी एम एन है और हमारा सॉल्यूशन सीधा आ जाएगा, ठीक है। You x Y T में पहले zero to infinity, m goes to zero to infinity और n goes to zero to infinity है, ठीक है। अब हमें इसमें क्या करना है, सिर्फ इन वैल्यूज को पुट करना है। सबसे पहले फोर ए बी को तो हम बाहर रहने देते हैं, ये हमारा क्या है, सी एम एन की वैल्यू रख रहे हैं हम पहले, zero to a b f u sine pi m double dash a x sine pi n double dash b y d u, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी, उसके बाद ये वैल्यू सारी आ जाएगी, ये सी एम एन की वैल्यू रख दी हमने, तो ये sine pi m dash a, ठीक है। अब आप ये सोचें, कंफ्यूज हो कि यहाँ तो एम है, यहाँ एम डैश है, तो हमें ये पता है कि जो ये वैल्यू है ये सारी हमारी क्या एम है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि ये एम तक हमारा किस तरीके से वेरी हो रहा है, ठीक है। इसी तरीके से इसमें भी है, ये, ये हमारा एन है और जो है हमने इसकी एन की वैल्यू पुट कर रखे हैं यहाँ, और E M square N square C square T यहाँ हमने पुट नहीं कर रखी, ज़्यादा ही लेंथी हो जाएगा सॉल्यूशन, और ये इसका सॉल्यूशन।